वेलकम टू सभूम टेक सेंट जॉंस कॉलेज आगरा की तरफ से एक इंपोटेंट अपडेट आ रहा है सेंट जॉंस कॉलेज आगरा ने बीकॉम वाकेशनल इंसुरेंस की जो मेरिट लिस्ट है वो जारी कर दिये अगर आप ये मेरिट लिस्ट देखना चाते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन वाक्स में इस वीडियो इस वेब पेज का लिंक आपको मिल जाएगा जैसे आप वेब पेज पर आएंगे इस पर आप क्लिक कर दियेगा जैसे आप ब्लू लिंक पर क्लिक करेंगे तो एक PDF आपके जो डिवास में डालोड होने लगे इसे आप PDF ड्राइव 3DF opener में open करियेगा then आपके सामने merit list है वो आ जाएगी उससे पहले कुछ important documents लेके हैं जो कि आपको consuling ले जाने होंगे जो कि मैंने परानी वीडियो में भी आप सबको बताया है कि high school की original mark sheet 12th की original mark sheet आपको ले जानी होगी consuling के वक्त हाला कि हो सकता है कुछ आपने से student पर 12th की original mark sheet ना हो तो आप internet copy भी ले जा सकते हैं आपको अपना university का web registration नमबर और अपने पराने college से TCP लेके जानी है एक photo और अगर आप reservation category की तरफ से तो आपको card certificate ले जाना होगा और इन सारी document का one photo state सेट आपको ले जाना होगा तो जनरल category यानि open category की cutoff है वो counseling है वो 18 October 2021 को होगी दोपेर 12 वजे से तो ये cutoff list है मैं इसे धीमेदी में scroll कर देता हूँ आप देख ली जाएगा 145.90 highest गई है और यहाँ question category की बात करें तो एक student ना apply किया है question category की जो cutoff है 103.28 गई है OBC यानि अधर backward class की जो counseling है वो 18 October 2021 को है तो पैर 12 वैसे 106.77 cutoff गई है highest और lowest cutoff 85.47 गई है यही अधर मैं बात करूँ schedule cast यानि ऐसी category इनकी जो cutoff है वो 105.28 से लेकर 80 तक गई है और इन सब की counseling है वो 8 October 2021 को है यह यह important update था जो कि सेंजिंस कॉलेज की तरफ से आ रहा था है इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों साथ share कर देने जानकारे मिल जाएगी 8 October को counseling है बी कॉम vocational insurance की मैं आपके लिए सेंजिंस कॉलेज से लेटीव वीडियो लाता रहता हूं तो आप मेरे चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए जिससे कहें कि नेक्स टैम आपकी वीडियो लांगत आपको notification मिल जाएगा जय हिंत जय भारत